नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका यश भैया। इस पर्टिकुलर वीडियो में एक्सेंचर की कंप्लीट प्रिपरेशन रोड मैप आपको बताने वाला हूं। एक्सेंचर की कैसे आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो डेफिनेटली आप एक्सेंचर क्रैक कर लेने वाले हैं। यहाँ पर मैं आपको you know पूरा जॉब रोल क्या है, क्या सैलरी है, क्या इन हैंड सैलरी है, एग्जाम पैटर्न क्या है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से कौन से हैं, क्या Syllabus है, क्या कट ऑफ जाता है, किन चीज़ों पर ध्यान रखना है और कुछ सीक्रेट टिप्स भी आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहला कमिटमेंट कीजिएगा कि आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा मेरे मोटिवेशन के लिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हमने एक्सेंचर के लिए फ्री Whatsapp Group भी बनाया है, तो कमेंट सेक्शन में आप एक्सेंचर Whatsapp Group डाल दीजिएगा, हमारी टीम आपको ऐड कर देगी। ठीक है, तो इसमें आपको एक्सेंचर की सारी updates and hiring updates, exam updates सब कुछ मिल जाने वाली है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अब एक बार एडिशनल डिटेल्स हम जान लेते हैं। यहाँ पर एसोसिएट सिस्टम इंजीनियर में आपको 4.5 LPA का पैकेज देती है। अगर हम इसको डिवाइड बाय 12 करूँ तो 37.5 थाउजेंड आपकी मंथली सैलरी बनती है, but in hand salary after all the tax deduction and all 32,000 per month आपको मिलने वाली है। ठीक है, पूरा सैलरी ब्रेकअप भी मैंने दे दिया, ये PDF मैं आपको शेयर कर दूंगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार देख लीजिएगा। ये सैलरी होती है, ये फिक्स्ड पे होता है, ये वेरिएबल पे होता है, आपकी परफॉर्मेंस पे या तो ये पूरा मिलता है या इसमें से कम मिलता है। ज्वाइन करते ही पच्चीस हज़ार का ज्वाइनिंग बोनस मिलेगा और नौ हज़ार पाँच सौ रुपये का आपको इंश्योरेंस एंड ग्रेट्यूटी मिलता है। ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस चार राउंड में होता है। सबसे पहले आपका कॉग्निटिव एंड टेक्निकल असेसमेंट होगा, फिर कोडिंग एबिलिटी होगी, फिर कम्युनिकेशन असेसमेंट राउंड होगा और लास्ट में इंटरव्यू राउंड होगा जिसमें टेक्निकल एंड एचआर इंटरव्यू होता है। ठीक है, जिसमें आपका कॉग्निटिव और टेक्निकल और कोडिंग राउंड जो है वो एक सिंगल दिन पर ही होता है और ये एलिमिनेशन राउंड होता है। मान लीजिए आपने cognitive and technical assessment attempt किया, इसका रिजल्ट तुरंत आ जाता है, आप सिलेक्ट हुए कि नहीं हुए। अगर सिलेक्ट हो जाओगे तो अगले पाँच से दस मिनट में कोडिंग राउंड खुल जाएगा। अगर आप रिजेक्ट हो जाते हो तो आपको कोडिंग राउंड देखने को भी नहीं मिलेगा। तो ये कॉग्निटिव एंड टेक्निकल असेसमेंट में अच्छा परफॉर्म कीजिएगा। फिर कोडिंग राउंड में आपको अच्छा परफॉर्म करना होता है। फिर उसके ये तो सिंगल डे पे ही हो जाते हैं, फिर उसके कुछ दिनों बाद आपको कम्युनिकेशन असेसमेंट का ईमेल आता है जो आपको देना होता है और फिर उसके कुछ दिन बाद आपका टेक्निकल और एचआर इंटरव्यू हो जाता है। कम्युनिकेशन असेसमेंट एक एलिमिनेशन राउंड नहीं है, इसमें आप अच्छा परफॉर्म नहीं करोगे तो भी आपको सिलेक्ट तो कर लेंगे, लेकिन इसका जो स्कोर है ना वो आपको इंटरव्यूअर के पास होता है, तो उससे इंटरव्यूअर में इंटरव्यू में अच्छा इंप्रेशन जो है वो पड़ना चाहिए। ठीक है, उसके बाद सेक्शन वाइज कट ऑफ होता है, तो कॉग्निटिव एंड टेक्निकल में सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा स्कोर करना है तभी कोडिंग राउंड खुलेगा। कोडिंग राउंड में भी अगर आप एक दो कोडिंग क्वेश्चन आते हैं टोटल, तो दो में से अगर आपने एक भी सही कर दिया तो भी आपका सिलेक्शन हो जाता है। अगर दोनों सही कर दिए तो इंप्रेशन और अच्छा जाता है। ठीक है, ओवरऑल कट ऑफ आपका सेवेंटी परसेंट हो जाता है। ठीक है, कॉग्निटिव एंड टेक्निकल असेसमेंट में दो चीजें होती हैं, तो कॉग्निटिव असेसमेंट होता है, एक टेक्निकल असेसमेंट होता है। कंबाइंड नाइंटी मिनट्स मिलते हैं और टोटल नाइंटी क्वेश्चंस आते हैं, यानी एक मिनट में एक क्वेश्चन सॉल्व करना है, चैलेंजिंग होता है थोड़ा सा। तो इसमें जो कॉग्निटिव एबिलिटी है उसमें आपसे इंग्लिश पूछी जाएगी, critical reasoning and problem solving पूछी जाती है, ये क्या होता है अभी मैं आपको बताऊंगा। एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग पूछी जाती है, पचास क्वेश्चंस टोटल आते हैं। ठीक है, इन 50 क्वेश्चंस में भी इंग्लिश एबिलिटी में 17 क्वेश्चंस आते हैं, क्रिटिकल रीजनिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग में से 18 क्वेश्चन आते हैं और एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग में से 15 क्वेश्चन आते हैं। इस तरीके से टोटल 50 क्वेश्चन आपके बन रहे होते हैं कॉग्निटिव एबिलिटी में। टेक्निकल असेसमेंट में common application, MS Office, common application में कंप्यूटर चलाना, कंप्यूटर के बिल्कुल बेसिक्स आपको आने चाहिए, MS Office आना चाहिए, सूडो कोड आना चाहिए, नेटवर्किंग एंड सिक्योरिटी यानी कंप्यूटर नेटवर्क्स आना चाहिए एंड क्लाउड कंप्यूटिंग आना चाहिए। 40 क्वेश्चंस टोटल यहाँ पर मिलेंगे, जिसमें common application and MS Office के 12 क्वेश्चंस होते हैं, सूडो कोड सबसे ज्यादा पूछा जाता है 18 क्वेश्चंस होते हैं और नेटवर्क सिक्योरिटी एंड क्लाउड के 10 क्वेश्चंस होते हैं। यार इन सभी को प्रिपरेशन करने में ना टाइम लगने वाला है, ठीक है, और 1 मिनट पर क्वेश्चन यार अपने आप में चैलेंजिंग है। एक्सेंचर का आप Syllabus नेट पर जाओगे तो बहुत सारी आपको वेबसाइट्स मिल जाएंगी, बट ये सभी फेक हैं, क्योंकि अगर एक्सेंचर को कोई ऑफिशियल Syllabus पब्लिश करना होता तो वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर करता, बट एक्सेंचर की वेबसाइट पर कहीं पर भी Syllabus पोस्टेड नहीं है, है ना। तो कट गया ये आप पता चला। तो मैं आपको कोई ऑफिशियल Syllabus नहीं दूंगा क्योंकि ऐसा है ही नहीं, मैं आपको लीक्ड Syllabus दूंगा। पिछले 6 से 7 साल के सारे एक्सेंचर के प्रीवियस ईयर पेपर्स हमारी टीम ने निकाले हैं और वहां से आपके लिए एक लीक्ड Syllabus हम प्रेजेंट कर रहे हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे आपको टॉपिक का नाम दिखेगा, राइट हैंड साइड पे इंपॉर्टेंस लेवल दिखेगी। तो जिस टॉपिक को जितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप तो उसी सीक्वेंस में टॉप टू डाउन अगर टॉपिक्स को पढ़ोगे तो आप बढ़िया मार्क्स लेकर आने वाले हो, ठीक है। तो ये वर्बल एबिलिटी का Syllabus हो गया। Critical reasoning and problem solving में क्या क्या होता है वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, है ना। उसके बाद एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग क्या होती है उसको आप यहाँ पर देख सकते हो। चिंता नहीं करना, स्क्रीनशॉट मत लो, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। Common application and MS Office में क्या होता है वो देख लीजिए। एमएस वर्ड में क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं, इसके अंदर एमएस वर्ड आएगा, क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं वो देख सकते हो आप, क्या Syllabus है। एमएस एक्सेल का क्या Syllabus है वो आप देख सकते हो, और एमएस पावर पॉइंट का क्या Syllabus है वो आप देख सकते हो। तो generally MS Word, MS Excel और एमएस पावर पॉइंट से मेनली यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सूडो कोड दो टाइप के आते हैं, या तो जेनरिक आएंगे या लैंग्वेज स्पेसिफिक या डेटा स्ट्रक्चर स्पेसिफिक आएंगे। जैसे लेफ्ट हैंड साइड पे जेनरिक कोड दिया, ये किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में नहीं बना, वहीं राइट हैंड साइड पे जावा में कोड बना है। तो दोनों टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। डेटा स्ट्रक्चर पे भी बेसिकली थ्योरेटिकली या कुछ न्यूमेरिकल एमसीक्यूज भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। Sequencing, looping, conditional statement, switch case और फंडामेंटल प्रोग्रामिंग कंस्ट्रक्ट से आपको क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। Fundamentals of network and security का क्या Syllabus है वो भी आप देख सकते हो। क्लाउड कंप्यूटिंग का क्या Syllabus है वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। कोडिंग असेसमेंट में 5 programming language C, C plus plus, Python, Java, dot net, इनमें से किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आप कोड कर सकते हो। 2 क्वेश्चंस आएंगे, 45 मिनट का समय मिलेगा। एक इजी क्वेश्चन आएगा, अप्रॉक्सीमेटली 15 मिनट का समय मिलेगा। एक मॉडरेट टफ क्वेश्चन आएगा, अप्रॉक्सीमेटली 30 मिनट का समय इसमें मिल रहा होगा, ठीक है। क्या क्या कोडिंग के क्वेश्चंस आने वाले हैं वो एक बार देख लीजिएगा। ये जेनरिक इंस्ट्रक्शंस है जो हर साल फॉलो करते हैं।
इस साल अगर कुछ चेंजेस होंगे तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी आपके एग्जाम स्क्रीन पर जो भी अपडेशंस हैं वो आपको मेंशनड होंगे, ठीक है। कम्युनिकेशन असेसमेंट टेस्ट क्या होता है, इसके अंदर छह सबसेक्शंस आते हैं, reading, repeat, question, sentence build, story retelling and open question. Total 63 questions आएंगे, 20 मिनट में आपको आंसर देना है, यानी हर 20 सेकंड में आपको आंसर देना है। एक मिनट में तीन क्वेश्चन आपको कम से कम सॉल्व करने रहेंगे। किस सेगमेंट से कितने क्वेश्चंस आते हैं वो भी आपको देखने को मिल रहा है। अब इसकी एक बार डिटेल देख लेते हैं क्या क्या है। सबसे पहले तो रीडिंग की बात करेंगे तो आपको क्या दिया रहेगा, आप ऐसे ईयरफोन्स लगाओगे, उसमें माइक्रोफोन होने चाहिए आपकी ईयरफोन में, वहां से कंप्यूटर बोलेगा सेंटेंस टू को रीड करिए, इंग्लिश में बोलेगा, ये चार सेंटेंस लिखे रहेंगे, सेंटेंस टू को आपको रीड करना होगा। फिर इसमें अगला आपसे इस तरीके से आठ सेंटेंसेस रीड कराएगा, टोटल आठ क्वेश्चंस आपको यहाँ पर पूछे पूछे जाएंगे, ठीक है, है ना। और कई बार ऐसा भी होता है कि आठ सेंटेंस आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं और आपको बोला जाएगा पूरे आठों के आठों रीड करो, आप सही से इंग्लिश बोल पाते हो, रीड कर पाते हो, नहीं कर पाते हो, ये चेक की जाएगी। सेकंड इज रिपीट, है ना। एक्सेंचर यूएस बेस्ड कंपनी है तो बहुत सारे क्लाइंट्स यूएस बेस्ड हैं, तो आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन ठीक है कि नहीं वो चेक किया जाएगा। रिपीट में आपकी लिसनिंग एबिलिटी चेक की जाएगी, आपकी स्क्रीन पर कोई टेक्स्ट नहीं होगा, स्क्रीन पर कुछ ऑडियो आएगा, जैसे ऑडियो आएगा leave town on the next train, तो जो ऑडियो आपने सुना उसी को रिपीट करना होगा। ऐसी सोलह ऑडियो आपको सुनाई जाएंगी, उनको रिपीट करना होगा आपकी लिसनिंग एबिलिटी चेक करने के लिए। तीसरा, आपका जनरल आईक्यू चेक करने के लिए कुछ क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, कहीं आप रोबोट तो नहीं हो, ये चेक करने की कोशिश की जाएगी। तो आपको लिखा नहीं जाएगा, आपको सुनाई देगा would you get water from a bottle और न्यूज़पेपर, पानी बॉटल से पीते हैं, न्यूज़पेपर से पीते हैं, तो आपको आंसर देना पड़ेगा पानी हम बॉटल से पीते हैं। ऐसे चौबीस बिल्कुल ईजी ईजी क्वेश्चंस होंगे। देन सेंटेंस बिल्ड, आपको पैराजम्बल्ड सेंटेंस सुनाई देगा, लिखा नहीं होगा, आपको सुनाई देगा और आपको इनको जम्बल्ड करके सही बनाना है। जैसे my mother was reading her favourite magazine, इधर देखो समबडी स्टार्टेड लाफिंग, है ना, his friends admired his new car, three teenagers bought the rare paintings into this country. Jumbling करनी होगी, दस क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। स्टोरी रीटेलिंग, आपको यहाँ पर स्टोरीज बताई जाएंगी, तीन स्टोरीज सुनाई जाएंगी, पहले एक स्टोरी सुनाई जाएगी, फिर एक बीप बजेगा और आपको वो स्टोरी दोबारा से सुन, सुनानी पड़ेगी। तो अगेन आपकी लिसनिंग एबिलिटी चेक करने के लिए ये है, और लंबी लंबी स्टोरीज आप इंग्लिश में बोल पा रहे हो कि नहीं बोल पा रहे हो, ठीक है। तो तीन क्वेश्चंस आपको यहाँ से देखने को मिल रहे होंगे। उसके बाद ओपन क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे आपकी चॉइसेस के बारे में, जैसे वीकेंड में आपको रेस्ट करना पसंद है या रिलैक्स करना पसंद है, है ना, इस तरह के दो बेसिक आपकी लाइफ के बारे में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ये कम्युनिकेशन इसके लिए इतनी डिटेल में किसी ने भी आपको नहीं समझाया होगा, तो अगर मैंने आपको समझाया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। Round four interview, technical round आपका ऑप्शनल होता है, कई बार होता भी है कई बार नहीं भी होता है, बट एचआर राउंड तो आपका होगा ही होगा। अगर टेक्निकल राउंड होगा तो रेज्यूमे आपका Syllabus होता है बेटा, रेज्यूमे में जो भी चीज़ें मेंशन की हैं उस पर इन डेप्थ चीज़ें पूछी जाती हैं। आपके प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जाएगा, आपसे आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट पूछा जाएगा, क्या आता है टेक्निकली वो पूछा जाएगा, उस पर सवाल पूछे जाएंगे। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अवेयरनेस है कि नहीं, उस पर सवाल पूछे जाएंगे। अगर आपने कंप्यूटर साइंस या आईटी ब्रांच से अपनी डिग्री की है तो आपको C, C plus plus, Java, data structure, algorithm, SQL आना ही चाहिए। अगर आपने रिज्यूमे में नहीं भी मेंशन किया तो भी इन पर सवाल पूछे जाएंगे। तो इनका जो भी फ्री कंटेंट मटेरियल है, जो कुछ भी हमारे पास फ्री कंटेंट मटेरियल होगा एक्सेंचर से रिलेटेड, वो सब हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप ज़रूर से उसको एक बार चेक कर लीजिएगा। अगर आप एक नॉन CSIT स्टूडेंट्स हैं तो आपसे आपके प्रोग्रामिंग के बेसिक्स और आपके कोर सब्जेक्ट के जो ब्रांच के जो कोर सब्जेक्ट है, आपने मान लीजिए मैकेनिकल की है तो मैकेनिकल के बेसिक्स आपसे पूछे जाएंगे। और प्रोग्रामिंग बहुत इन डेप्थ नहीं, बेसिक लेवल पर आपको प्रोग्रामिंग आती है किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तो भी चलेगा नॉन CSIT के बच्चों के लिए, ठीक है। एचआर इंटरव्यू में आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स चेक की जाएगी और चेक किया जाएगा आप एक्सेंचर क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, और basic HR questions, why do you want to join our company, strength क्या है, वीकनेस क्या है, आपके short term long term goal, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। उसके अलावा कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। कोक्यूब्स जो है वो टेस्ट प्लेटफॉर्म होगा। इतना ध्यान रखिए, इजी से मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस आएंगे, वन मिनट पर क्वेश्चन मिल रहा है तो सुपर फास्ट आपको होना पड़ेगा। नॉर्मल मेथड्स की जगह आप ट्रिक्स यूज करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने में तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो जितनी ज़्यादा आप ट्रिक सीख सकते हो उतना अच्छा है। एक पर्टिकुलर क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, अगर नहीं बन रहा है आगे बढ़ो। और एक्सेंचर के प्रीवियस ईयर पेपर से ही साठ से सत्तर परसेंट पेपर रिपीट हो जाता है, है ना, या at least pattern and syllabus same हो जाता है। तो इंश्योर कीजिएगा जितने ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करें उतना अच्छा है। और मैं तो पिछले चार साल से एक्सेंचर की ट्रेनिंग दे रहा हूँ ना, बच्चों को सिर्फ एक ही चीज़ में प्रॉब्लम आती है, भैया टाइम मैनेज नहीं हो, नब्बे मिनट में केवल पैंतालीस छियालीस क्वेश्चन ही कर पाए। तो जितना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट दोगे उतना अच्छा है। तो अगर आप चाहो तो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं, हमने डिस्क्रिप्शन में वीडियोस डाल रखी हैं, जा कर के देख सकते हैं। बाकी मेरा रिकमेंडेशन होगा आप हमारा Accenture superset course check कर लो। कंप्लीट एक्सेंचर की प्रिपरेशन बेटा दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम आ रही हैं, तो जो थोड़ी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आ रही है उनको अच्छे से यूज़ कर लो। लिमिटेड टाइम में complete preparation, verbal ability, cognitive assessment में critical reasoning, problem solving, abstract reasoning, उसके अलावा common application, MS Office, pseudo code, networking, security, cloud, coding assessment, communication assessment और फुल लेंथ मॉक टेस्ट, सब कुछ आपको इसके अंदर मिल रहा है। टिल डेट एक्सेंचर के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो सब आपको मिल रहा है। फाइव स्टार रेटेड कोर्स है, इसको ज़रूर से आप चेक कर सकते हो। कोर्स की डिटेल, कोर्स का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। कोर्स परचेस करने से पहले ही आप सारा कंटेंट का हेडिंग तो एटलीस्ट देख ही सकते हो, ठीक है, और कितने कितने मिनट की वीडियोज़ है वो भी देख सकते हो। तो ज़रूर से इसको एक बार एक्सप्लोर करो। हमारी टीम का नंबर भी दे दिया, जा करके आप इनसे टीम से हमारी बात कर सकते हो अबाउट द कोर्स और अबाउट एनीथिंग इन जनरल, ठीक है। तो ज़रूर से एक्सेंचर में अप्लाई कीजिए, तैयारी अभी से शुरू कर दीजिए। अगेन रिपीटिंग, बहुत सारा फ्री कंटेंट मैंने यूट्यूब पर भी डाल रखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, चेक कर लीजिएगा। भगवान आप सभी को खुश रखे। Bye bye, take care, love you. Video को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, इतनी लगातार तीस मिनट से मैं बोल रहा हूँ, इतनी डिटेल में एक्सेंचर पर किसी ने भी वीडियो नहीं बनाई, तो ज़रूर से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
एंड अगेन अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, अपने कॉलेज व्हाट्सएप ग्रुप में दोस्तों में शेयर करें। Thank you so much. And again this video is helpful ऐसा कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, और आपका जो भी ईयर ऑफ पास आउट है जॉब्स लिख के वो ज़रूर डाल दीजिएगा, सो that हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर सकें और जॉब अपडेट्स आपको भेज सकें। भगवान आपको खुश रखे, आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी हों। Bye bye, take care, love you.